Hello everyone, I am Bhanu sir. बेटा आज के वीडियो में अपन स्टार्ट क्या कर रहे हैं, अपने height and distance के क्वेश्चंस, यानी कि application of trigonometry. Application of trigonometry जिसमें दो एंगल्स की बात होती है, एक एंगल ऑफ एलिवेशन और एक एंगल ऑफ डिप्रेशन। नीचे से ऊपर देख रहे हो एलिवेशन, ऊपर से नीचे देख रहे हो डिप्रेशन, ठीक है, जिसमें आप टैन, साइन, कॉस इनमें से किसी फंक्शन का यूज करोगे और तीन एंगल्स की बात करोगे, थर्टी डिग्री, फोर्टी फाइव डिग्री और सिक्सटी डिग्री। साइन होता है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज, कॉस होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, टैन होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है। तो आज के क्वेश्चंस कंप्लीटली इन्हीं पे फोकस करेंगे। क्वेश्चन पढ़ना है, इंपॉर्टेंट चीजें मार्क करनी है, डायग्राम बनाना है, डायग्राम की एक्सप्लेनेशन करनी है, गिवन लिखना है, कंस्ट्रक्शन लिखना है, टू फाइंड लिखना है, उसके बाद अपन उसका सोल्यूशन करेंगे, ठीक है। Questions are very easy, very important. फटाफट रफ कॉपी पेन साथ लेके बैठो। क्वेश्चन नंबर वन देखो, from a point on level ground, ground level पे एक पॉइंट है, उस पॉइंट से क्या हो रहा है, उस पॉइंट से एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है। किसका angle of elevation? Vertical tower का, ठीक है। जो भी एंगल ऑफ एलिवेशन बना, उस एंगल ऑफ एलिवेशन के टेंजेंट की वैल्यू है फाइव बाई ट्वेल्व। अब ये वर्ड आप पहली बार सुन रहे हो, टेंजेंट। ये जो टेंजेंट वर्ड है ये एक तरीके से टैन के लिए यूज होता है। किसके लिए यूज होता है? टैन के लिए, ठीक है। टेंजेंट वर्ड किसके लिए यूज होता है? टैन के लिए। तो ये टेंजेंट का मतलब होता है टैन थीटा। टेंजेंट का मतलब क्या होता है? Tan theta. आगे पढ़ो, on walking one ninety two metre towards the tower, जब हम एक सौ बानवे मीटर टावर के पास में चले गए तो हमारा एंगल ऑफ एलिवेशन बदल गया। तो जो नई टेंजेंट यानी कि नई बार टैन की जो वैल्यू है वो है three upon four. Normal questions में क्या होता है, आपको एंगल ऑफ एलिवेशन गिवन होता है thirty degree, forty five degree, sixty degree, whatever. इस बार जो है आपको एंगल गिवन नहीं है, उस एंगल की जगह उस एंगल के टैन थीटा की वैल्यू गिवन है। जैसे एंगल है थीटा, अब आपको थीटा तो नहीं पता क्या है, लेकिन आपको टैन थीटा पता है क्या है। तो पहले केस में टैन थीटा है फाइव बाय ट्वेल्व और दूसरे केस में टैन थीटा है थ्री बाय फोर। क्वेश्चन क्या है, फाइंड करो हाइट ऑफ the tower. जो वर्टिकल टावर है उसकी हाइट निकालते हैं, ये क्वेश्चन है। तो हम मान लेते हैं कि ये हमारा वर्टिकल टावर है, ठीक है, ये स्ट्रेट वर्टिकल टावर है और ये हमारा ग्राउंड लेवल है। क्या है ये? ये हमारा ग्राउंड लेवल है, ठीक है, यहां तक। अब आप ग्राउंड लेवल पे पहले तो यहां खड़े थे, किधर? ए पॉइंट पे, और आपके सामने ये एक वर्टिकल टावर है, इसको अपन ले लेते हैं पी से क्यू तक का। इसकी हाइट कितनी है? एच मान लेते हैं। आप ए पॉइंट से किसको ऑब्जर्व कर रहे हो? क्यू को ऑब्जर्व कर रहे हो, ए से क्यू को देख रहे हो। जो एंगल बन रहा है वो मान लो है थीटा, ठीक है, एंगल क्या है? थीटा।
फिर आपने क्या करा, आप थोड़ा सा आगे खिसक गए और आगे खिसक के किधर आ गए, आगे खिसक के आ गए इधर। नया पॉइंट कौन सा है? नया पॉइंट, नया पॉइंट है हमारा point number point B. B point से आपने क्या करा, वापस इधर टावर के टॉप पॉइंट को देखा, बी से क्यू पे, तो दोबारा से एक एंगल ऑफ एलिवेशन बना, वो एंगल बना फाइव। ठीक है, यहां तक। अब आपको ये पता है कि आपने कितना डिस्टेंस कवर करा है, एक सौ बानवे मीटर। आगे का डिस्टेंस आपको नहीं पता, चलो वो आपको फाइंड करना भी नहीं है, लिखा हुआ नहीं है, लिखा हुआ है फाइंड करनी है हाइट की वैल्यू, यानी कि मुझे तो एच निकालना है। क्वेश्चन का फोकस है एच फाइंड कर दो। इस बार हमको एंगल्स गिवन नहीं है, हमको गिवन क्या है हम वो लिखते हैं सबसे पहले तो। ठीक है, हमने पी क्यू किसको माना है, वर्टिकल टावर को। पी क्यू वर्टिकल टावर है, ठीक है। उसके बाद हमने ए और बी किसे माना है, ए और बी है हमारे पॉइंट्स ऑफ ऑब्जर्वेशन, ए और बी है हमारे पॉइंट्स ऑफ ऑब्जर्वेशन। ठीक है, यहां तक। ए से बी का जो डिस्टेंस है वो एक सौ बानवे, क्लियर। हमको निकालनी है एच की वैल्यू। इसके अलावा मुझे गिवन है पहले वाला जो एंगल है थीटा, उसके टेंजेंट यानी कि टैन की value which is five upon twelve, और दूसरे वाला एंगल जो है फाइव, उसके भी टेंजेंट की वैल्यू गिवन है which is three upon four, ये भी मुझे गिवन है। ठीक है, टू फाइंड में मैं क्या लिखूंगा, टू फाइंड में मुझे करना है इस स्टार की हाइट यानी कि पी क्यू की वैल्यू, मतलब एच मुझे फाइंड करना है। तो मैंने यहां एक नया वेरिएबल अज्यूम कर लिया खुद ने, कौन सा है वो, बी से लेकर पी तक की लेंथ, जिसको मैंने मान लिया है एक्स। बी से पी की लेंथ को मैंने मान लिया है एक्स। क्वेश्चन में मुझे एक्स फाइंड नहीं करना है, क्वेश्चन में मुझे क्या फाइंड करना है, मुझे फाइंड करनी है एच की वैल्यू। मेरा फोकस इस पे रहेगा। तो सबसे पहले मैं क्या कर सकता हूं, मैं छोटा वाला ट्रायंगल यूज करता हूं। ठीक है, ट्रायंगल का नाम क्या है, इन ट्रायंगल, ट्रायंगल का नाम है B P Q. In triangle B P Q, इसमें हम टैन का यूज करते हैं। Tan phi is equals to क्या होगा, tan phi perpendicular upon base, यानी कि h upon x। तो tan phi की जो वैल्यू है वो है three upon four is equals to h upon x। ये x इधर चले गया मल्टीप्लाई में, सो देयरफॉर मेरे पास h की वैल्यू आ गई थ्री अपॉन फोर एक्स। ये मेरी एक वैल्यू आ गई, इसको मैंने मान लिया इक्वेशन नंबर वन। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं बड़ा वाला ट्राइंगल यूज करूंगा। क्या है बड़े वाले ट्राइंगल का नाम, बड़े वाले ट्राइंगल का नाम है A P Q. In triangle A P Q, ठीक है, इसमें मैं अप्लाई करूंगा tan theta.
क्या होता है tan theta? Perpendicular P Q, ठीक है, ये अपन सीधा वैल्यू भी लिख सकते हैं। पूरा परपेंडिकुलर है h और नीचे का पूरा बेस कितना है x plus one ninety two, ठीक है। यहां तक tan theta की वैल्यू मुझे गिवन है five upon twelve, five upon twelve is equals to h upon x plus one ninety two. अब हम क्या करेंगे, अब हम यहां से इस टर्म को उधर ले जाते हैं और ट्वेल्व को इधर ले आते हैं। क्लियर आगे इतना समझ में? हम इस टर्म को उधर ले जाएंगे और इसको इधर ले आएंगे। और एक और काम करते हैं, थोड़ा इजी कर लेते हैं क्वेश्चन को। यहां जो ये h की वैल्यू निकाली है ना, उसकी जगह आप x की वैल्यू निकालो। x की कैसे, x ऊपर, फोर इधर ऊपर और थ्री नीचे, शिफ्टिंग करके, तो ये हो जाएगा फोर एच अपॉन थ्री। ये ज्यादा बेटर रहेगा क्योंकि आपका इससे डायरेक्ट h निकल जाएगा। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाएगा मेरा five x, five into one ninety two, five two जा टेन, वन कैरी गया, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, वो हो गया फोर्टी सिक्स, फोर कैरी गया, यानी कि हो गया nine sixty, nine six zero is equals to में आ गया ट्वेल्व एच। अब मैं इस इक्वेशन में क्या करूंगा, यूज करूंगा इक्वेशन नंबर वन का, x की वैल्यू को पुट कर दूंगा, फोर एच अपॉन थ्री यहां पुट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फाइव एक्स, x की जगह four h upon three plus का one ninety two is equal to ये नहीं, प्लस का nine sixty is equal to twelve h, plus का nine sixty is equal to twelve h, ठीक है यहां तक। अब सबको हम यहां कर देते हैं multiply by three, that is three से एल सी एम ले लेते हैं, तो ये हो गया ट्वेंटी एच प्लस का नाइन सिक्सटी, ठीक है, multiply by three is equals to thirty six h. ये ट्वेंटी एच इधर जाके माइनस हो जाएगा, nine sixty multiply by three is equal to sixteen h, sixteen चले जाएगा डिवाइड में, तो h की वैल्यू हो गई nine sixty multiply by three upon में सिक्सटीन, ये इससे कैंसिल हो गया, ये आ गया सिक्सटी, तो h की वैल्यू हो गई वन एट जीरो। h की वैल्यू क्या हो गई वन एट जीरो। ये है हमारी वर्टिकल टावर की हाइट, ठीक है, वन एटी मीटर। फटाफट एक बार पॉज कर लो ढंग से और एक बार इसको खुद से ट्राई करो। Next question, the shadow of flag staff is three times as long as the shadow when the sun rays meet the ground at an angle of sixty degree. इसका मतलब क्या है, इस पूरी लाइन का ये मतलब है कि एक सीधा सीधा सा फ्लैग है, ऊपर से सन अपनी रेज गिरा रहा है, जैसे जैसे सन ने अपनी जगह बदली वैसे वैसे शैडो की लेंथ बदलती गई, ठीक है। जब सन की रेज का ग्राउंड पे एंगल सिक्सटी डिग्री था उस समय मान लो शैडो की लेंथ थी x, ठीक है, और उससे थोड़ी देर पहले या हम बोले थोड़ी देर बाद जो लेंथ थी वो हो गई तीन गुना, यानी कि थ्री एक्स। तो ये बताओ कि अगर x पे एंगल जो है वो सिक्सटी था तो थ्री एक्स जब शैडो होगी तब एंगल क्या होगा। Find the angle between sun rays and ground at the time of longer shadow. ठीक है, तो देखो इस केस में क्या करेंगे, सबसे पहले अपन ग्राउंड लेवल बनाते हैं। ये ग्राउंड लेवल मान लेते हैं, ठीक है, ये ग्राउंड लेवल है हमारा। अब यहाँ पे ये वर्टिकल फ्लैग है, ये एक वर्टिकल फ्लैग खड़ा हुआ है, ठीक है। सन की रेज जो है वो ग्राउंड से एंगल बना रही है, ये एक बार एंगल बना और ये दूसरी बार एंगल बना, ये दोनों बार एंगल बन गए, ठीक है। अब इस केस में जो एंगल है वो है सिक्सटी डिग्री गिवन है, और इस केस का एंगल मुझे गिवन नहीं है, थीटा मान लिया मैंने इसको। ये जो लेंथ है इसको मैं मान लेता हूं x, छोटी लेंथ है, छोटी शैडो है, और ये जो शैडो है ये हो जाएगी triple which is three x. जो ये मेरा फ्लैग स्टाफ है इसकी मैं नेमिंग कर दूंगा ए से बी, और हाइट मैं मान लेता हूं एच। यहां तक की शैडो का पॉइंट ले लेता हूं सी, और यहां तक की शैडो का पॉइंट ले लेता हूं डी। ए सी छोटी शैडो है और ए डी बड़ी शैडो है। जब सिक्सटी का एंगल है तो छोटी शैडो बनी, जब थीटा एंगल है तो बड़ी शैडो बनी। क्लियर यहां तक? तो अब मैं क्वेश्चन के गिवन पे आता हूं। गिवन क्या है? गिवन है कि ये जो ए डी है ये ए सी का तीन गुना है, ये पहली चीज गिवन है। नेक्स्ट चीज क्या गिवन है? एंगल ए सी बी, ये मुझे गिवन है कितना? सिक्सटी डिग्री, ये एंगल है सिक्सटी डिग्री। टू फाइंड मुझे क्या करना है? फाइंड मेरे को करना है आ, अपने ये एंगल की value, angle A D B, theta मुझे फाइंड करना है, ठीक है यहां तक। तो अब इसमें मैंने अजम्पशन क्या करा, मैंने अजम्पशन करा है let A B, let A B be a flag staff, let A B be a flag staff h metre tall. A B एक फ्लैग स्टाफ है एच मीटर टॉल, ठीक है। लेट एक और चीज मैं अज्यूम करता हूं, जो छोटी शैडो है उसकी लेंथ है x is equal to x at theta at angle equal to sixty degree, ठीक है, जब एंगल सिक्सटी डिग्री है। सो देयरफॉर ए से डी बड़ी शैडो कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी तीन गुना which is three x, जिस समय हमारा एंगल कितना है थीटा। ये एंगल, ये लेंथ है x, ये पूरी लेंथ है थ्री एक्स, इस समय एंगल है सिक्सटी और इस समय एंगल है थीटा। क्लियर? अब क्वेश्चन है थीटा फाइंड करना है, तो सबसे पहले हम छोटे वाले ट्राइंगल का यूज करते हैं। क्या है ट्राइंगल का नाम? ट्राइंगल का नाम है ए बी सी।
In triangle A B C अब हम लगाते हैं tan sixty. क्या होगा tan sixty? Tan sixty होगा perpendicular upon base, that is h upon x। Tan sixty होता है root three is equal to h upon x। इससे h की वैल्यू आ गई कितनी, रूट थ्री एक्स। ये हमारी h की वैल्यू आ गई, which is equation number one. ठीक है, अब हम बड़े वाले ट्राइंगल पे आते हैं। कौन सा है बड़ा वाला triangle? A B D. In triangle A B D, बड़े वाले ट्राइंगल पे आते हैं और उसमें यूज करते हैं हम tan theta. तो tan theta क्या होगा? Perpendicular which is h upon पूरा वाला बेस। पूरा बेस कितना है? पूरा बेस है थ्री एक्स। ठीक है, यहां तक। अब मैं यहां लिखता हूं यूज इक्वेशन नंबर वन। अब मैं चाहता तो मैं इक्वेशन नंबर वन ऊपर वाले को भी बना सकता हूं, एक ही बात है, आप कुछ भी करो आपका आंसर आ जाएगा। तो यहां पे ये हो जाएगा tan theta is equals to h की जगह रूट थ्री एक्स और अपॉन में थ्री एक्स। एक्स से एक्स कट गया, रूट थ्री और थ्री कटेगा तो नीचे रूट थ्री लग जाएगा। Tan theta is equal to one upon root three, therefore theta की वैल्यू हो गई कितनी, थर्टी डिग्री। तो जैसे ही लेंथ ऑफ शैडो तीन गुना होगी, ये एंगल जो है वो सिक्सटी की जगह क्या रह जाएगा, सिर्फ थर्टी डिग्री। ये हमारा क्या है, फ्लैग स्टाफ है, और यहां कहीं पे हमारा सन प्रेजेंट है जिससे सन रेज निकल रही है और शैडो बन रही है। पहले सन रेज ने सिक्सटी का एंगल बनाया और बाद में एंगल बनाया थीटा जो कि है थर्टी डिग्री। क्लियर? पॉज करो, ट्राई करो। Okay kids, this is the end of the video. आज के क्वेश्चंस यहीं खत्म होते हैं। कोई डाउट है आप वीडियो दोबारा देखो। वैसे बहुत बेसिक लेवल के क्वेश्चंस हैं, इसलिए इनको खुद से प्रैक्टिस जरूर करो। नेक्स्ट क्लास में आगे बढ़ेंगे।